हेलो गाइस, आपका हमारे चैनल एस्पिरेंट सिविल इंजीनियर पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक नए टॉपिक पे चर्चा करने जा रहे हैं। PM Modi Ganga expressway का आज 18 दिसंबर को शिलान्यास किया। Ganga Expressway से रोजगार और उद्योगों की राह होगी आसान। जैसा कि आपको पता है, विधानसभा चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश में विकास कार्यों की सौगातों का सिलसिला जारी रखते हुए पूर्वी एवं पश्चिमी उत्तर प्रदेश को जोड़ने वाले Ganga Expressway का शिलान्यास प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी शनिवार आज 18 दिसंबर 2021 को शाहजहांपुर में किया। Ganga Expressway मेरठ से प्रयागराज के बीच 12 शहरों से गुजरने वाले इस पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबे मार्ग के निर्माण पर 36,200 करोड़ खर्च का अनुमान बताया जा रहा है। Ganga Expressway का निर्माण चार चरणों में होगा। पहला चरण मेरठ से अमरोहा लगभग एक सौ उनतीस किलोमीटर, दूसरा चरण बदायूं से हरदोई एक सौ इक्यावन किलोमीटर, तीसरा चरण हरदोई से उन्नाव 155 किलोमीटर और चौथा चरण उन्नाव से प्रयागराज एक सौ छप्पन किलोमीटर। Ganga Expressway चार चरणों में निर्माण किया जाएगा, जिसकी कुल लंबाई पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर होगी और इस पे निर्माण लागत 36,200 करोड़ का अनुमान किया गया है। आइए आपको बताते हैं कि Ganga Expressway किन शहरों से होकर गुजरेगा। यह मेरठ के बिजौली गांव से शुरू होकर हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़ और प्रयागराज में जुड़ापुर दादू में नेशनल हाईवे 19 में मिलेगा। इसके बनने से मेरठ से लखनऊ पाँच घंटे में पहुंचा जा सकेगा। इस परियोजना की कुल लागत 36,230 करोड़ रुपए आंकी गई है। इस एक्सप्रेसवे से के लिए किसान से ज़मीनों का अधिग्रहण लगभग 95% पूरा हो चुका है। Ganga Expressway सिक्स लेन की होगी और पहले चरण के तहत निर्माण के लिए आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड को जिम्मेदारी दी गई है, जबकि अन्य तीन चरणों के लिए अदानी इंटरप्राइजेस को निर्माण कार्य की जिम्मेदारी मिली है। Ganga Expressway साढ़े तीन किलोमीटर की लंबाई में हवाई पट्टी भी बनेगी। जलालाबाद के गांव बढ़ोडार, चमरपुर कला, पीरू सहित पांच गांवों में करीब 3.5 किलोमीटर की हवाई पट्टी बनाई जाएगी। इससे नेपाल और चीन तक एयरफोर्स की पहुंच आसान रहेगी। आपातकाल में एयरफोर्स के लिए बरेली के बाद शाहजहांपुर नया बेस साबित होगा।
इस एक्सप्रेसवे के बन जाने से उत्तर प्रदेश में युवाओं के लिए रोज़गार का नया सृजन खुल जाएगा और पश्चिमी से पूर्वी प्रदेश के लिए आने जाने का एक सुगम रास्ता भी मिल जाएगा। गंगा एक्सप्रेसवे का कंस्ट्रक्शन एजेंसी यूपीएडा है, Uttar Pradesh expressway industrial development authority, जो कि गंगा एक्सप्रेस को मॉनिटरिंग एंड कंस्ट्रक्शन कार्य की देखरेख उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के अंडर गाइडेंस में किया जा रहा है।